नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आपके घर का डोरबेल, घंटी एवं आपके घर का आईना आपके घर की उन्नति का कारण बनता है? जी हाँ दोस्तों, यह बात बिल्कुल सत्य है और ऐसा वास्तुशास्त्र में भी कहा गया है कि घर का डोरबेल, घंटी एवं घर का आईना घर में बरकत लाने में मदद करता है। साथ ही ये घर में गरीबी का कारण भी बन सकते हैं। तो आइए आपको बताते हैं वास्तुशास्त्र के अनुसार ये चीजें आपके ऊपर कैसे प्रभाव डालती है। सबसे पहले बात करते हैं दर्पण की। दर्पण अर्थात आईना, जिसमें हम सुबह शाम अपना चेहरा निहारते हैं, लेकिन हम इस बात से बिल्कुल अनजान हैं कि हमारा यही दर्पण हमारे जीवन में उन्नति लाने का भी एक कारण है। वास्तुशास्त्र के अनुसार कहा जाता है कि जिस घर में आईना घर के उत्तर या पूर्व दिशा की ओर लगा होता है, उस घर में हमेशा शुभ संदेश आते रहते हैं। ध्यान रहे कि जब भी आप घर में आईना लगाए तो वह हल्का होना चाहिए, ज्यादा भारी आईना विपरीत संदेश भी दे सकता है। इसलिए कोशिश करें हल्का दर्पण घर में लगाने का, ताकि शुभ संदेश आते रहे। और कभी भी अपने घर में गोल आईना ना लगाएं। हमेशा घर में चौकोर, वर्गाकार इत्यादि पैटर्न के आईने लगाने चाहिए। यदि आपके व्यवसाय में हानि हो रही है तो आप अपने घर के उत्तर पूर्व कोण में आईना अवश्य लगवाएं, जिससे कि आपका व्यवसाय फिर से अच्छे से चलने लगे और आपकी आय में वृद्धि हो। गोल शीशा आप अपने घर में तभी लगा सकते हैं जब आपके घर के आसपास कोई बड़ा सा खंबा स्थित हो, कोई पेड़ हो, कचरे का स्थान हो या कुछ ऐसी चीजें हो जिसके कारण नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश कर सकती हो। तब आप अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर एक गोल शीशा लगा सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर की तरफ जो भी नकारात्मक ऊर्जा आएगी वह उस शीशे से टकराकर वापस चली जाएगी। आप अपने घर के डाइनिंग रूम में उत्तर पूर्व दिशा की ओर एक अंडाकार आईना लगा दीजिए, ताकि जब भी व्यक्ति डाइनिंग टेबल पर बैठकर खाए तो उसका प्रतिबिंब उस आईने में दिखाई दे। ऐसा करने से उस व्यक्ति का स्वास्थ्य ठीक होता है और आपके घर को सुख एवं समृद्धि से भर देता है। डोर बेल। अब बात करते हैं डोर बेल के बारे में। घंटा हमेशा घर के वातावरण में सकारात्मक ऊर्जा भरने का संपूर्ण प्रयास करती है। हम सभी के घर में डोर बेल होता है, लेकिन डोर बेल का वास्तु के अनुसार उचित स्थान पर होना अति आवश्यक है। डोर बेल हमेशा आपके घर के नेम प्लेट के ऊपर होना चाहिए। ऐसा करने से आपके परिवार के जो मुखिया है उनको प्रसिद्धि प्राप्त होती है, उन्हें ढेर सारा मान सम्मान प्राप्त होता है और इससे आपके घर की वाहवाही होती है। इसलिए अपने घर के डोरबेल को हमेशा घर के नेम प्लेट से ऊपर रखें। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में डोरबेल होना अति आवश्यक है। आवश्यक इसलिए है क्योंकि यदि आपके घर में डोरबेल नहीं है तो लोग आपके घर के दरवाजों को पीट देंगे और वह तब तक पीटेंगे जब तक आप आकर दरवाजा नहीं खोलेंगे। इससे वास्तु खींच सकता है, जिसका प्रभाव आपके ऊपर ही पड़ेगा। इसलिए घर में डोरबेल अवश्य लगाए। प्राचीन काल में ऐसी मान्यता है कि बेवजह ही दरवाजा पीटने से घर में क्लेश बढ़ता है। घर के डोर बेल की रिंगटोन अच्छी होनी चाहिए, वह ज्यादा देर तक ना बजे। इससे भी वास्तु परेशान हो जाता है। इसलिए मधुर आवाज वाला अच्छा रिंगटोन ही घर के डोरबेल में फिट करे, अथवा आप कोई मंत्र वाली डोरबेल भी लगा सकते हैं, ताकि जब भी आपको वह आवाज सुनाई दे तो आपका मन प्रसन्न हो जाए।
यदि आपके घर के डोर बेल का रिंगटोन अच्छा होगा तो आपके घर परिवार के लोगों में हमेशा खुशहाली बनी रहेगी। आप भी हमेशा खुश रहेंगे। वास्तुशास्त्र के अनुसार देर तक लंबी घंटी बजने वाला डोरबेल अशुभ होता है। अब बात करते हैं घंटे की, जो हम मंदिर में बजाते हैं या अपने घर के पूजा स्थान में पूजा करते वक्त प्रयोग में लाते हैं। कहा जाता है कि जिस घर में सुबह पूजा की जाती है, घंटी बजाकर आरती की जाती है, उस घर में कभी भी अशुभ शक्तियां निवास नहीं करती। इतना ही नहीं, उस घर में रहने वाले व्यक्ति कभी भी गलत संगति का शिकार नहीं होते। घर के आसपास के कीटाणु और कीड़े मकोड़े भी उस आवाज से कई भाग जाते हैं और हमेशा घंटा बजने वाला स्थान पवित्र होता है। जिन घरों में एक साथ तीन दरवाजे एक सीध में होते हैं, वह घर अशुभ माना जाता है। उस घर के मुखिया पर हमेशा विपदा आती रहती है। ऐसी परिस्थिति में यदि घर के मुख्य द्वार पर पीतल की घंटी टांग दी जाए तो विपदाओं से बचा जा सकता है। तो दोस्तों, ये थी वो कुछ महत्वपूर्ण बातें जो घंटी, डोर बेल और आईने से जुड़ी वास्तुशास्त्र में बताई गई है। अगर यह जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।